नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत करते हैं आपका आपके और हमारे यूट्यूब चैनल फार्मिंग गुरु में। तो किसान भाइयों, आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे धान में इस समय सबसे बड़ी समस्या देखने को मिल रही है पत्ता लपेट सुंडी की, जो कि हमारी धान की फसल में आम बात है पत्ता लपेट होना और पत्ता लपेट जो सुंडी लग जाती है पत्ता लपेट। और इसके बारे में हम आपको जानकारी देंगे कि अगर आपके धान में पत्ता लपेट लग चुका है तो इसके लिए आपको कौन से उपाय करने हैं, क्या करना है। तो किसान भाइयों, जैसे पत्ता लपेट की बात करते हैं तो ये क्या है, अगर हमारी धान की फसल 40 दिन की हो जाती है तो उसके बाद इसका प्रकोप ज़्यादा हमें देखने को मिलता है और ये 40 से 60 दिन की फसल में इसका प्रकोप ज़्यादा देखने को मिलता है। कई बार तो पत्ता लपेट अपने आप ही ख़त्म हो जाती है और कई बार स्प्रे वगैरह करनी पड़ती है। तो अगर आप, आप भी परेशान हैं पत्ता लपेट अगर आपकी धान की फसल में भी हो गया तो आपके लिए वीडियो ज़रूरी है, तो वीडियो को देखते रहिए। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी दबा लीजिए। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो बात करते हैं पत्ता लपेट की। तो पत्ता लपेट जैसे 40 से 60 दिन की फसल में होता है, उसके बाद जब बालियाँ निकल आती हैं, फसल पकने के टाइम पे होता है, उसमें जाके पत्ता लपेट एक अपना प्रकोप फिर दिखाता है। तो अभी जैसे हमारी धान की फसल में कहीं कहीं पत्ता लपेट की शिकायत आ गई है, तो पत्ता लपेट के लिए हम आपको कुछ स्प्रे बताएंगे जिससे आप पत्ता लपेट की समस्या से फुर्सत पत्ता लपेट से आप रोकथाम कर सकते हैं पत्ता लपेट की। तो आपको करना क्या है, पत्ता लपेट अगर आपकी धान की फसल में हो गया है तो आपको हम बता देते हैं एक फार्मूला। आपको क्लोरोपारीफास 50 परसेंट, सिप्रामाइथ्रिन 5 परसेंट ई एक बार फिर से सुन लीजिए, क्लोरोपारीफास 50 परसेंट, सिप्रामाइथ्रिन 5 परसेंट ई सी। इसका आपको ले लेना है 500 सौ एम एल ढाई सौ से 300 लीटर पानी में मिला के आपको प्रति एकड़ के हिसाब से इसका छिड़काव कर देना, स्प्रे कर देनी है। और उसके बाद जो ये पत्ता लपेट की समस्या, इससे आप रोकथाम हो जाएगी और इससे आप निजात पा सकते हैं और इसकी रोकथाम अच्छी तरह से हो जाएगी। आप बस इतना कर सकते हैं। और इसका देसी फार्मूला है, उस पर हम एक अलग वीडियो बनाएंगे। तो इसमें आप इतना करके पत्ता लपेट को रोक सकते हैं। और पत्ता लपेट होता क्या है कि इसमें सूंडी लग जाती है पत्ता लपेट के, वो जो पत्ते का रस है उसको निचोड़ लेती है और हमारी जो ग्रोथ है उस पर फ़र्क पड़ता है। तो किसान भाइयों, उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी दबा लीजिए। धन्यवाद।